Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी को पता है New Education policy आ गई है 2020, जिसमें क्या चेंजेस हुए हैं वो आपको अलग अलग वीडियोस में बता सकते हैं। बट आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ स्पेशली एमएससी के स्टूडेंट, ग्रेजुएशन के स्टूडेंट, पीजी के स्टूडेंट के लिए क्या चेंजेस हुए हैं। So without any further ado let's get started. So काफ़ी चेंजेस हुए हैं, बट पीजी के लिए और ग्रेजुएशन के लिए क्या चेंजेस हुए हैं हम वो शेयर करने वाले हैं। तो अब ग्रेजुएशन में जो भी स्टूडेंट है वो फोर ईयर का कोर्स करेंगे, जिसमें क्या होगा कि आप उसे मिड में छोड़ सकते हो। हालांकि ये पीजी में होता था कि अगर आप फर्स्ट ईयर को छोड़ते हो तो सेकंड ईयर आप बाद में आके कंप्लीट कर सकते हो, बट अभी आप ग्रेजुएशन में भी कर सकते हो, जिसके लिए आपको अलग अलग सर्टिफिकेट तीनों ईयर में दिए जाएंगे। फर्स्ट ईयर पे एक अलग सर्टिफिकेट, सेकंड पे आपको एक डिप्लोमा का सर्टिफिकेट एंड थर्ड पे आपको डिग्री दी जाएगी। तो फर्स्टली तो ग्रेजुएशन वालों के लिए ये अच्छा हो गया कि इनकेस अगर आप छोड़ते हो तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसा नहीं है कि आपके पूरी ग्रेजुएशन रुक जाएगी। सेकंड वन, अगर पीजी के लिए आते हैं तो पीजी में ये कन्वर्ट हुआ है, अगर जो न्यू स्टूडेंट आपका पीजी ग्रेजुएशन कर रहा है तो वो फोर ईयर की ग्रेजुएशन करेगा, तो उसके बाद उसका जो पीजी है वो सिर्फ वन ईयर का होगा, ठीक है। यानी कि अभी आप एमएससी टू ईयर की कर रहे हो, बट जो न्यू स्टूडेंट एडमिशन लेंगे ग्रेजुएशन में वो वन ईयर की करेंगे अगर उन्होंने ग्रेजुएशन फोर ईयर की की है। बट इन केस अगर आप ग्रेजुएशन कर चुके हो और आप एमएससी में इस ईयर एडमिशन ले रहे हो तो आपकी जो एमएससी है वो टू ईयर की ही होगी, आपके लिए कोई चेंजेस नहीं है। प्लस आपके लिए ये होगा, अगर आप फोर ईयर की ग्रेजुएशन करते हो तो फिर आपको मास्टरेट करने की ज़रूरत नहीं है पीजी में जाने के लिए, तो आप डायरेक्टली जो इंटीग्रल कोर्स है ग्रेजुएशन का बीएससी का, उसे करने के बाद सीधे रिसर्च में जा सकते हो। तो ये चेंजेस हुए हैं आपके साइंस की साइड के लिए, मीन्स बीएससी एंड एमएससी के लिए। सो आई होप ये वीडियो बीएससी एंड एमएससी के स्टूडेंट्स के लिए यूजफुल रही होगी।